सब्सक्राइब कीजिए Free Hindi Advice चैनल को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए लेटेस्ट वीडियो को सबसे पहले अपने मोबाइल पर देखने के लिए। आपने सुना होगा कि कर भला तो हो भला। इसका अर्थ यह है कि यदि हम दूसरों की भलाई करते हैं तो हमें भी उसके अच्छे फल प्राप्त होते हैं, हमारा भी भला होता है। किंतु हमेशा यह बात सत्य नहीं होती। आचार्य चाणक्य ने अपने नीति शास्त्र में यह बताया है कि ऐसे भी तीन लोग होते हैं जिनकी भलाई करने पर व्यक्ति को दुखों की प्राप्ति होती है। इसीलिए इन तीन प्रकार के लोगों से हमेशा बचकर रहना चाहिए और कभी भी इनका भला करने के बारे में नहीं सोचना चाहिए, अन्यथा इसके परिणाम कष्टदायक होते हैं। किसी मूर्ख को दिया गया ज्ञान। इस श्लोक में आचार्य चाणक्य का कहना है कि ज्ञान या उपदेश भी सुपात्र को ही देना चाहिए। किसी मूर्ख व्यक्ति, चाहे वह स्त्री हो या पुरुष को, ज्ञान या उपदेश देना हमारे लिए ही हानिकारक हो सकता है। आप ऐसे बुद्धिहीन और मूर्ख लोगों को उनकी भलाई के लिए और उनकी अच्छाई के लिए ज्ञान देते हैं, किंतु मूर्खों को दिया गया ज्ञान हमारे लिए ही अहितकर और दुखों का कारण बन सकता है। ऐसे लोगों को ज्ञान देने से परहेज करना चाहिए, क्योंकि ऐसे लोग आपके दिए गए अनमोल ज्ञान को व्यर्थ ही नष्ट कर देते हैं। कुसंस्कारी स्त्री की भलाई। आचार्य का कहना है कि किसी भी कुसंस्कारी और चरित्रहीन स्त्री के संगत में रहने वाले व्यक्ति का हर प्रकार से पतन हो जाता है। ऐसे बुरे स्वभाव व कुसंस्कारी वाली स्त्री से व्यक्ति को परिवार और समाज में अपयश का सामना करना पड़ता है, क्योंकि ऐसी स्त्रियां धन की लालची और चरित्रहीन होती है। ऐसी स्त्रियां धर्म के मार्ग से विमुख होकर अपने पाप कर्मों से दूसरों को भी कलंकित करती है। इसलिए ऐसे दुष्ट स्वभाव वाली व चरित्रहीन महिलाओं की संगत करना या उनका पोषण करना किसी भी व्यक्ति के लिए अपयश और विनाश का कारक हो सकता है। असंतुष्ट व्यक्ति की भलाई। आचार्य चाणक्य के अनुसार ऐसे व्यक्ति जो हर समय अपने दुखों और अभाव का ढोल पीटते रहते हैं और दूसरों की वस्तुओं और सफलता से ईर्ष्या करते हैं, ऐसे लोगों की संगत करना या उनकी भलाई करना हमारे लिए दुख और कष्टों का कारक होता है, क्योंकि जो व्यक्ति ईश्वर के द्वारा प्रदान किए गए सुखों से संतुष्ट नहीं हो सकते, वे और किसी भी वस्तु से कभी संतुष्ट नहीं हो सकते हैं। एक बुद्धिमान एवं समझदार व्यक्ति सीमित वस्तुओं से ही संतोष करके सुखी जीवन व्यतीत करता है, किंतु मन से असंतुष्ट रहने वाले व्यक्ति कभी भी स्वयं सुखी नहीं रहते और अपने ईर्ष्यालु स्वभाव के कारण इनकी संगत में रहने वाला व्यक्ति भी कभी भी सुखी नहीं रह सकता। इसीलिए इस प्रकार के असंतुष्ट व्यक्तियों का त्याग कर देना ही उचित होता है।
अगर आप इस वीडियो और हमारे चैनल के अन्य वीडियो में दी गई जानकारी पढ़ना चाहते हैं तो हमारे website free Hindi advice dot com पर जरूर विजिट कीजिए, जिसमें वीडियो के साथ साथ टेक्स्ट में भी सब जानकारी उपलब्ध है। इसके साथ साथ इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए, जो हंड्रेड परसेंट फ्री है। Thank you.